हजारों की संख्या में लोगों ने बधाई दी है। सर, एक सवाल है, नए साल में क्या हम लोग किस तरह का परिवर्तन देखेंगे 2022 में?
2022 में उत्तर प्रदेश में जनता सरकार बनाने जा रही है।
और सर, एक सवाल और कि केशव मौर्य कह रहे हैं कि चुनाव के बाद मुख्यमंत्री के नाम का ऐलान, स्वामी प्रसाद मौर्य भी उसी तरह का सवाल कर रहे हैं, केंद्रीय नेतृत्व भी पूरी तरह से इस पूरे मामले पर चुप है। क्या आपको लगता है कि उत्तर प्रदेश में जिस तरह से 2017 का जो इलेक्शन था, कई सारे मुख्यमंत्री को अप्रोच में लाया गया था, दिखाया गया था, फिर आखिर में दूसरी चीज़ें हो गई, अब क्या लगता है कि इन दो नेताओं ने जिस तरह से रुख अपनाया है, इसको लेकर के क्या आपका रुख रहेगा?
भारतीय जनता पार्टी के अंदर की रणनीति क्या है, लेकिन ये जो दूसरों के घरों में झगड़ा कराते हैं, आज इनके घरों में झगड़ा हो गया है। और ये क्योंकि उत्तर प्रदेश की जनता को फेस नहीं कर सकते हैं, इसलिए जानबूझ करके झगड़ा दिखा रहे हैं। अंदर इनकी दोस्ती है, एक दूसरे के साथ हैं, केवल मुद्दे पर बहस ना हो जाए इसलिए झगड़ा दिखा रहे हैं। इसीलिए लगातार समीक्षाएं हो रही हैं, कभी दिल्ली में समीक्षा हो रही है, कभी लखनऊ में समीक्षा हो रही है। आखिरकार इस बात की समीक्षा कब होगी जो वादे जनता को किए थे भारतीय जनता पार्टी ने, और तब जब दिल्ली में भी उनकी सरकार है, उत्तर प्रदेश में भी उनकी सरकार है, कम से कम इन्हें बताना चाहिए कि किसानों की आय कब दोगुनी हो जाएगी, जो नौजवान है उन्हें नौकरी रोजगार कब मिल जाएगा, जो कोविड के बाद अर्थव्यवस्था बिगड़ी है, जिस तरीके से अर्थव्यवस्था नीचे जा रही है, कम से कम अर्थव्यवस्था कैसे सुधरेगी, जो इन्वेस्टमेंट के वादे किए थे, जो आयोजन हुए थे, वो इन्वेस्टमेंट कब आएगा, माँ गंगा की सफाई कब हो जाएगी, हमारे किसान जो अभी भी इंतज़ार कर रहे हैं कि सस्ती बिजली हो, उन्हें कब मिल जाएगी, और जो अस्पताल थे, ये समाजवादी पार्टी और समाजवादी सरकार की देन है कि इतने अच्छे अस्पताल बने थे जिसकी वजह से इलाज हो पाया कोविड के समय पर।
पश्चिम बंगाल का चुनाव भी बड़े ख्याल से आपने देखा, चुनाव के जो सिनेरियो रहा उसको भी देखा, एक बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर से आपकी लड़ाई है, उसमें IT cell से लेके तमाम लोग शामिल हैं, आपका क्या रुख होगा और क्या रोड मैप रहेगा इलेक्शन को लेकर?
भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश की जनता से ज़्यादा बड़ी पार्टी नहीं है। उत्तर प्रदेश की जनता ने दुख दर्द तकलीफ झेली है कोविड के समय पर। कोई परिवार ऐसा नहीं है जिसके परिवार के जानने या परिचित की जान न गई हो, और जो इंतज़ाम करने थे सरकार असफल रही। नौकरी के सवाल पर इन पर सवाल खड़े, इसलिए जनता इन्हें हटाना चाहती है।
बहुत शुक्रिया आपका। ये थे मेरे साथ समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav, जिन्होंने साफ तौर से कहा है कि उत्तर प्रदेश की जनता से बड़ा कोई नहीं है। 2022 का जो इलेक्शन है, बिला शक शुबा उनके सामने चैलेंजेस हैं, लेकिन 2022 का चुनाव वो ज़रूर जीतेंगे।